सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग HTML के अंदर कमेंट्स कैसे डिफाइन किए जाते हैं इसे समझेंगे। तो मैं जाता हूँ वी एस कोड में और सबसे पहले हम ये समझते हैं कि आखिर कमेंट होता क्या है। सो दोस्तों, अगर आप लोगों ने HTML से पहले कोई और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज़ की होगी तो आई होप आप लोगों ने कमेंट्स के बारे में सुन रखा होगा और आपको कमेंट का लॉजिक भी पता होगा। पर अगर आप लोगों को नहीं पता है तो मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ। सो इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। फॉर इंस्टेंस, आपके पास एक प्रोजेक्ट आता है और आप उस प्रोजेक्ट में कुछ लॉजिक्स लिखते हो, ठीक है। आपके पास एक प्रोजेक्ट आता है और उस प्रोजेक्ट में आप काफ़ी सारे लॉजिक्स लिखते हो। अब जब ये प्रोजेक्ट आपका कंप्लीट हो जाता है और ये प्रोजेक्ट कुछ समय बाद एक दूसरे डेवलपर के पास जाता है, अब वो डेवलपर जब आपका सोर्स कोड रीड करता है और आपके लॉजिक्स को वो पढ़ता है तो उससे उन लॉजिक्स को समझने में थोड़ी सी दिक्कत होगी। क्यों दिक्कत होगी? क्योंकि उसे उस पूरे कोड को एनालाइज करना होगा लाइन बाय लाइन। पर अगर आपने हर एक लॉजिक के ऊपर एक कमेंट दे दिया होगा कि इस लॉजिक का ये पर्पस है, तो इससे दूसरे डेवलपर को आपका सोर्स कोड रीड करने में आसानी होगी। उसको ये पता चल जाएगा कि एक्स वाई जी लॉजिक इसलिए लिखा गया था, ए बी सी लॉजिक इसलिए लिखा गया था, मतलब उसको आपके हर एक लॉजिक का पर्पस समझ में आ जाएगा आपके कमेंट्स के द्वारा। तो इसीलिए रिकमेंड किया जाता है कि जब कभी भी हम कुछ लॉजिक लिखें, कोई मेथड डिफाइन करें, तो कमेंट्स का ज़रूर से ज़रूर यूज़ करें। तो HTML में भी कमेंट्स को यूज़ किया जाता है। तो मैं काम करता हूँ, यहाँ पर मैं एक फ़ाइल क्रिएट कर लेता हूँ, topic four dot H T M L, और यहाँ पर मैं इस फाइल के कोड को कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ। अब HTML में कमेंट्स को डिफाइन करने के लिए क्या करना होता है, एक लेस देन का सिंबल लगाते हैं, साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन लगाते हैं, दो डैश लगाएंगे। अब जैसे ही मैंने यहाँ पर दो डैश लगाए तो ये कमेंट का एंड वाला जो ये पार्ट है ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर वी एस कोड ने ऐड कर दिया। अब यहाँ पर हम अपना एक कमेंट दे सकते हैं, this is the largest heading, okay. और मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पर मैं एक दूसरा कमेंट दे देता हूँ, this is second largest heading. अब अगर मैं इस फाइल को ब्राउज़र में ओपन करूं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारी सारी हेडिंग्स आ रही हैं और मैंने जो ये कमेंट यहाँ पर डिफाइन किया था ये कमेंट यहाँ पर डिस्प्ले नहीं हो रहा है, क्योंकि कमेंट को हम अपने कोड की रीडेबिलिटी बढ़ाने के लिए यूज़ करते हैं और ये कभी भी ब्राउज़र में डिस्प्ले नहीं होता, ब्राउज़र इसे इग्नोर कर देता है। तो जब कभी भी आप HTML में कमेंट्स को यूज़ करोगे तो वो कमेंट्स कभी भी ब्राउज़र में डिस्प्ले नहीं होंगे। अब मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर मैं इसका सोर्स कोड निकाल करके आपको दिखाता हूँ। तो जब आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर आपको आपके कमेंट्स दिखेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो एच वन से ऊपर ये कमेंट आ रहा है, और H2 से ऊपर ये दूसरा कमेंट आ रहा है। सोर्स कोड में आपको दिखेगा पर यहाँ पर नहीं दिखेगा। पर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको सिंटैक्स प्रॉपरली फॉलो करना है, ठीक है। इस तरह से कमेंट को स्टार्ट करेंगे और इस तरह से कमेंट को एंड करेंगे। अब मान लो आपको इतना कोड नहीं यूज़ करना है, मान लो आपको बाद में यूज़ करना है इतना कोड, तो आप क्या कर सकते हो, इसको आप कमेंट कर दो। तो अब आप जब इसको कमेंट कर दोगे तो यहाँ पर कमेंट किया हुआ कोड आपको नहीं दिखेगा, ठीक है। ब्राउज़र उसे इग्नोर कर देगा। क्यों? क्योंकि मैंने उतने कोड को कमेंट कर दिया है। अब आपको मान लो फिर से इस कोड को यूज़ करना है तो आप इसे अनकमेंट कर सकते हैं। अब कमेंट करने का भी एक शॉर्टकट होता है। आपको क्या करना है, आपको कंट्रोल प्रेस करना है और उसके साथ आप स्लैश की को आप प्रेस करोगे। तो जैसे ही आप यहाँ पर कंट्रोल प्लस स्लैश को आप प्रेस करोगे तो यहाँ पर सेलेक्ट किया हुआ कोड कमेंट हो जाएगा। ओके, और दोबारा से आप कंट्रोल और स्लैश प्रेस करोगे तो अनकमेंट हो जाएगा। तो ये शॉर्टकट होता है। सो दोस्तों, I hope आप लोगों को HTML के comments के बारे में समझ में आ गया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी के लिए bye, thanks and take care.